हेलो फ्रेंट्स वेलकम तू माझ यूटूब चैनल देखे फ्रेंट्स आज हम एक्सरसाइज 2.3 का वेरी वेरी इंपूर्टेंट क्विश्चन क्विश्चन नमर 3 देखेंगे देखे इस परकार का क्विश्चन एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है इस तरह का एक एक को निकालने हैं प्राप्त करने हैं सभी other zeros को किसके इस polynomial के if two of its zeros are under root of five by three and minus under root of five by three अगर उन में से दो zero आपको given है ये और ये तो बच गए वो zeros इसके अब आपने find out करने हैं ठीक है तो देखें कैसे करेंगे अब हमें पता है ये दो zeros given अपने पास तो क्या लिखेंगे since since two zeros जो है वो क्या है two zeros are under root of five by three and minus under root of five by three है वही ये given है अपने पास तो आप हमें पता है कि ये zeros हैं तो एक्स माइनस under root of five by three and ये एंड कह दें या इसको ये कह दें एक्स पालस under root of five by three ठीक है ये क्या है दोनों ये है ये facultory है ये फैक्टर होंगे किसके है इस polynomial कि लिए तो येны यह क्या है इसके factors हैं इस polynomial के ऐहांसे अगर इसके factor है इसको वैसे समझाएं basic से तो जो मानलों पास 24 है आपने इसके factor करने हैं इसके आपने क्या करने है factor करने है तो यह कितना जाय देखो 24 के आप factor करेंगे तो 2 से करें 12 आएगा फिर 2 से करें 6 आएगा फिर 2 से करें 3 आएगा तो आप इसको 2 x 2 x 2 x 3 ऐसे लिख लेंगे तो अगर आप देखें तो यह जो है क्या है 2 इसका factor है कि नहीं है 2 इसका factor है factor होने का मतलब यह है इससे यह जो है इससे यह जैसे 2 इसका factor है तो इससे यह पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा जाय कि क्यों होगा यहां पे अगर आप देखें तो यह आप चाहए two into two into two into three था चाहाए आप इसमें इन दोनों फैक्टर से इसको डिवाइड करें तो देखो पूरा पूरा डिवाइड हो गया कि नहीं यहां से क्या आया 6 आया चाहिए आप एक से करें यह factor है इसका मतलब क्या है इससे पूरा पूरा divide होगा clear है अब इस दोनों को multiply कर दें तो क्या जाएगा यहां पे a minus b a plus b बन रहा है की नहीं दिख रहा है अपने को a minus b और into a plus b यह क्या होता है a square यह होता है a square minus b square का formula तो यही है इसको बनाए a square यानि x का square minus b square b का काम यह कर रहा है तो इससे under root हट जाएगा clear है ठीक है अग यह factor है given polynomial का तो इससे यह जो दिख रहा है polynomial यह क्या होगा पूरा पूरा divide होगा clear है देखो हम क्या कर रहे हैं जो बचे वे यहां पे सबसे पहले तो देखें तो यह जो polynomial है य इसके degree कितनी है वही 4 है highest जो power रहेगी highest power को यह आप क्या वो लेंगे degree of the polynomial ठीक है इसके अंदर highest power कितनी यह 4 है तो इसके maximum 4 zeros हो सकते हैं maximum हो सकते हैं वही आपके ठीक है अब यहां पे अपने पास 2 zeros तो इसने अलड़ी दिये हैं तो बच गए 2 zeros वो हम find out कर रहे हैं clear है जैसे हमने यहां पे यह दोनों थे और यह दोनों अगर find out करने हो तो हम करते हैं तो हम क्या करेंगे इसको divide करते हैं ठीक है कि नहीं तो यहां पे अगर यह दोनों मानलों अगर अपने पास given हो यह दोनों अपने पास given हो और हमें बच गए वो find out करने हो मतलब यह find out करने हो तो यह अपने को नहीं पता, तो हम क्या करते, यह माल अपने को नहीं पता, थोड़ी देर के लिए आप यह माल ले, यह एक अलफा है और यह बिटा है, तो इसको क्या करेंगे, यह 4 इसके डिवाइड में आज़े, 24 by 4 होगा, तो 4 से कितना है, 6 आया, तो आपको पता है कि यह 2 into 3 लिखा था, अभी थोड़ी देर पहले, 6 कोई तो 2 into 3, 6 हो गया न, किलिर है, तो क्या क्या गया इस से, इसको डिवाइड किया गया, तो वही काम हम करने वाड़े हैं, यहाँ पे, अब करो डिवाइड, देखो, हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे अब, डिवा 3x-5, अब यहाँ पे x2-5 by 3 से यहाँ करने डिवाइड, देखें, आप अगर डिवाइड करने की बात करें, किसी के माइड में यह आ रहा हो कि इसको, अगर हम ऐल्सियम लेके और फिर कर लें तो, तो ऐल्सियम लेंगे, तो क्या हो जाएगा, 3x2-5 by 3 आएगा, यह 3 उदर खतम हो जाएगा वह जाके यह 3x2-5 से भी इसको डिवाइड कर सकते थे, ठीक है, इससे भी आप इसको डिवाइड कर सकते थे, अब यह आ रहा है तो इससे कर लें, कोई दिकत नहीं है, ठीक है, गलत कोई भी नहीं है, चाहिए तो आप इससे कर लेना डिवाइड, चाहिए इसे कर लेंगे. अब यहाँ पे देखें, तो X सुकेयर से इसको किसे multiply करेंगे, किससे करेंगे, 3 X सुकेयर से, तभी तो 3 X की power 4 आएगा, 3 X की power 4, और 3 X सुकेयर को अब इसे करेंगे, तो 3 से 3 तो कड़ जाएगा, वै भी multiply कर रहे हैं ना, माइनस 5 बाइ 3 को मल्टिपलाई कर रहे है 3x सुकेर से 3 से 3 कट गया माइनस 5x सुकेर आया माइनस 5x सुकेर है तो x सुकेर के निचे लिखे ओब इसको x cube के निचे क्यों लिखे clear अब यहाँ पे सब्ट्रेक करो तो यह माइनस का यह पलस का यह कैंसल हो गए यहाँ क्या बचा 6x cube और यह पलस का है यह माइनस का तो पलस का 3x सुकेर बचेगा यहाँ से माइनस 10x माइनस 5 clear है अब करें इसको 6 से मल्टिपलाई 6x cube तभी आएगा तो पलस 6 से करें भई 6 से करेंगे तो क्या जाएगा यहाँ पे 6x sorry cube लाना है न भई अपने को तो 6x और लिखें 6x cube तभी आएगा 6x cube हम मल्टिपलाई कर रहे हैं इस सारी को 6x से तो यहाँ तो 6x cube आ गया अब इसको इससे करेंगे तो माइनस 5 by 3 को मल्टिपलाई कर रहे है आप 6x से तो 3 दुनी 6 माइनस का 10x आया की नहीं माइनस का 10x यहाँ लिखा जाए clear है x के नीचे यह x लिखें यह माइनस का यह पलस का तो यह ख Germans और प्लस माइनस और यह भी कट गए प्लस माइनस 3 x丁के और माइनस का 5 बचा बही अब फिर से करें 59 इसको देखो अब किसे करें इसको 3 से multiply यह जो दिख रहा है किसे multiply करेंगे plus 3 से तो यहाँ आजाएगा 3 x square और यहाँ क्या यहाँ क्या आएगा 3 से करेंगे 3 3 कर जाएगा minus का 5 यह आएगा तो यहाँ यह minus यह plus यह कट गया यह भी गट गया इसका remainder क्या बचा जीरो बचा बचना ही था है वो तो हमने पहले ही बताया था जब ये इसके factor है तो इनका इसके जब हमने इसको divide करें ही हमने आपको बताया था शुरू में ही तो remainder क्या आएगा जीरो आएगा किलियर है अब एक बात देखो ये जो आपका लिखा है 3 यहाँ पे कर देता हूँ भी अब मैं इसको 3x की power 4 ये जो पूरा लिखा है ये कैसे आया होगा दो factor तो ये थे इसके ये यानि की x square minus 5 by 3 इस into में ये और लिख ले आप 3x square 3x square plus 6x plus 3 लिखे लें किलियर है अगर आप इसको multiply करेंगे ना इन दोनों को यानि की देखें ये आप side में कर लेंगे ये divide किया है ये तो ये divide का ये क्यूशेंट लिखा है वह इधर तो इसके बाद आप ये करेंगे क्या कि इसका जो ये factor इसने बताये थे ये और हमने बताये थे और ये जो क्यूशेंट आए इन दोनों का multiply finally क्या आएगा ये आएगा clear है लेकिन हमें ये थोड़ी निकारना आए यह और थोड़ी करना है हमें क्या करना है जो बत गए वह आपने find out करने है ठेके अब बत गए वह find out न देको यह आगर हम देखें तो यह किसके equal है इसके equal है ठीक है अब यह 0 जो है वो कहां से आए होंगे यहां अब इसको अगर मैं 0 रख लूँ ठीक है बहुँ जीरो क्या होता है एक्स की वो value जो polynomial को क्या करेंगे satisfy करेंगे तो बहुँ यह अगर 0 के equal जाएगा यह दोनों इंटू में है 0 के इसका मतलब यह अगर 0 के equal जाएगा तो यहां से तो यह दोनों आ जाएंगे आएंगे के नहीं आएंगे ठीक है तो हमें यह दोनों तो थे ही हमें तो जो बच गए उनको निकालने की जरूरत है हम क्या करेंगे 3x square plus 6x plus 3 को 0 के equal लेके चलेंगे अब इसके factor कर दो आप तो factor करेंगे तो इसका इसका multiply 3-3-9 multiply करें तो 9 आए multiply करें तो 9 आए और add करें तो 6 आए ऐसा क्या बनेगा वही 3-3-9 तीन और 3 ही हो जाएगा तो यहां पर मैं लिख दूँ देखो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे 3 से divide कर देते 3 से क्या कर दें बोच साइड डिव प्लस का टीन और 3 x 3 X 3 X 3 3 tane 9 बढ़ रमा गा एक सुकेर और यहां पर प्लस का छैए न बोटो हो यहां देखो ऑपना x प्लस 1 भार आ गया मतला को मणा यह से 3 एक सृट है इस include ृटु जिरू तो यह łatए Ishक प्लस 5 इसे गहें 9 x square और यहां पर पलस का 6 x भी आ रहा है पलस 3 is equal to 0 यहां से common लें तो 3 x common यहां x बच गया पलस 1 बच गया यहां से देखें तो 3 common ले ले तो यहां x बच गया 1 बच गया is equal to 0 अब यहां देखो वही क्या है अपना x plus 1 भारा आ गया यहां से 3 x plus 3 है is equal to 0 तो यह x plus 1 is equal to 0 तो x की value क्या आ गए आपकी minus 1 कितनी आ गए यहां से minus 1 और यहां से 3 x is equal 3 x plus 3 is equal to 0 रखेंगे तो x कितना आ जाया गए माइन उदर जाके minus 3 और यह 3 इसके अपन में आएगा तो minus 1 कितना आया minus 1 तो दोनों में कितना आ गए अपना minus 1 और minus 1 तो आप लिख देंगे जो remaining zeros थे वो क्या आ गए minus 1 और minus 1 ठीक है therefore आप लिखेंगे यह line यहां पे आप लिख देना therefore other zeros are minus 1 and minus 1 therefore therefore other zeros are minus 1 and minus 1 किलियर वई यह line आपने last में लिख देनी है ठीक है यह था आपका question number third friends आप note कर लेंगे देखें हमारी कोशिस रहती है कि वीडियो बले ही कितनी भी लंबी बन जाए आपको अच्छे से समझ आना चीए आपको अगर question समझ आया है तो आप subscribe जरूर करें और अपने friend circle में भी जरूर बताएं thanks for watching my videos